नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्वरमय टाइम्स में। आपके साथ मैं हूँ सृष्टि पांडे। नजर डालते हैं मध्य प्रदेश और chhattisgarh की सुर्खियों पर। Chhattisgarh Congress political affair committee जारी सूची में कमेटी की अध्यक्ष प्रभारी कुमारी सैलजा को बनाया गया। कमेटी में सीएम bhupeshbaghel और डिप्टी सीएम टीएस सिंहदेव भी शामिल हैं। बता दें कि कमेटी के जारी सूची में दीपक बैज समेत 14 नेताओं को जगह मिली है। साथ ही सप्तगिरी, शंकर उल्का, चंदन यादव और विजय जांगीड़ को सदस्य बनाया गया है। इसके अलावा विशेष आमंत्रित सदस्यों में 7 लोगों को जगह दी गई है। पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी चुनाव में कई अहम रणनीति तैयार करती है। कई महत्वपूर्ण राजनीतिक मामलों पर कांग्रेस का स्टैंड तय करने से लेकर तुरंत फैसले लेने के लिए यह कमेटी बनाई गई है। इधर बिलासपुर में कॉलोनी की सड़क को जबरिया बंद करा दिया गया है, जिसके कारण वहां रहने वाले लोगों को आने जाने में दिक्कतें हो रही है। आरोप है कि रास्ते को कांग्रेस नेताओं और पूर्व मेयर के दबाव में बंद किया गया है। मामले की शिकायत पर राजनीतिक दबाव के चलते निगम कमिश्नर ने भी हाथ खींच लिया। ऐसे में पीड़ित लोगों ने एआईसीसी की महासचिव कुमारी सैलजा से गुहार लगाई है। मामला सिविल लाइन थाना क्षेत्र के शिवम एनक्लेव और मिनोचा कॉलोनी का है। धमतरी जिले में ट्रक और कार की जबरदस्त भिड़ंत में कार सवार मां और बेटे की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं बेटी गंभीर रूप से घायल है। घायल बेटी का इलाज अस्पताल में चल रहा है। ड्राइवर मामूली रूप से घायल है। ये पूरा मामला केरेगांव थाना क्षेत्र का है। जानकारी के मुताबिक 17 अगस्त गुरुवार को रात करीब ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर कार में नीलिमा चोपड़ा, 12 वर्षीय बेटे भव्य चोपड़ा और बेटी भूमिका चोपड़ा तीनों धमतरी से नगरी की ओर जा रहे थे। तीनों स्विफ्ट कार में सवार थे और अपने घर नगरी वापस लौट रहे थे। तभी सामने से आ रही ट्रक ने कार को ठोकर मार दी। कार में ड्राइवर समेत 4 लोग सवार थे। chhattisgarh में इस बार चुनाव में बघेल बनाम बघेल की चर्चा थी ही। भाजपा ने पाटन से vijaybaghel को टिकट देकर इस बात पर मुहर लगा दी। दिल्ली की बैठक के बाद प्रत्याशियों की लिस्ट आई तो सबसे अधिक चर्चा पाटन सीट की रही। ये सीट हॉट सीट इस वजह से है क्योंकि यहाँ से सीएम bhupeshbaghel चुनाव लड़ते हैं। भाजपा ने उनके सांसद भतीजे vijaybaghel को उतार दिया है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष कह रहे हैं कि हम पाटन जीतेंगे। वहीं chhattisgarh सरकार के मंत्री अमरजीत भगत इसे सांड और बछड़े का युद्ध बता रहे हैं। तो ये थी खबरें chhattisgarh की। अब बढ़ते हैं मध्य प्रदेश की खबरों पर। इंदौर में गुरुवार देर रात कुत्ता घुमाने के विवाद में गार्ड ने फायरिंग कर दी। इसमें जीजा साले की मौत हो गई। महिला सहित 6 अन्य लोग भी घायल हुए हैं। विवाद की सूचना के बाद अफसर और पुलिस फोर्स यहां पहुंचे। गार्ड ने 312 बोर की बंदूक से 3 फायर किए। घायलों में परिवार के साथ वो लोग भी थे जो विवाद और फायरिंग का शोर सुनकर अपने घरों से बाहर निकले थे। पुलिस ने आरोपी गार्ड, उनके बेटे और एक रिश्तेदार को गिरफ्तार कर लिया है और बंदूक भी जब्त कर ली गई है। एडिशनल डीसीपी अमरेंद्र सिंह ने बताया कि घटना खजराना के कृष्णबाग कॉलोनी की है।
इधर खंडवा में गुरुवार शुक्रवार की रात ट्रक ने कार को टक्कर मार दी। हादसे में कार सवार पांच युवकों की मौत हो गई। हादसा पुनासा क्षेत्र के दौलतपुरा फाटे के पास हुआ। सभी मृतक खरगोन के कसरावाद में रहने वाले थे। मृतकों में भारत पिता चिंताराम निवासी ग्राम कांकरिया, मनीष पिता ताराचंद, पुखराज पिता चरणदास निवासी दोंगावा, आदित्य पिता अमित वर्मा निवासी कसरावाद सहित एक अन्य है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी उम्मीदवारों की पहली लिस्ट सामने आते ही कांग्रेस भी नेक्स्ट मोड पर आ गई है। पीसीसी चीफ कमलनाथ ने शुक्रवार को शिवराज सरकार पर 18 साल के कार्यकाल में 225 घोटालों को अंजाम देने का आरोप लगाते हुए बुकलेट जारी किया है। कांग्रेस प्रदेश कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में कमलनाथ ने कहा कि प्रदेश की पहचान प्रचार, अत्याचार और भ्रष्टाचार से हो गई है। मुख्यमंत्री शिवराज अब ठगराज हो गए हैं। कमलनाथ के प्रेस कॉन्फ्रेंस के तुरंत बाद बीजेपी भी एक्शन में आ गई। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कमलनाथ को करप्शन नाथ बताते हुए कई आरोप लगाए। अब बात करें मध्य प्रदेश के मौसम की, तो पिछले 24 घंटों में कई जिलों में तेज बारिश हुई। सिवनी में ढाई इंच पानी गिर गया। उमरिया, जबलपुर, नरसिंहपुर और नौगांव में भी तेज बारिश हुई। भोपाल, बैतूल, सतना, दमोह, टीकमगढ़, खरगोन और ग्वालियर में भी हल्की बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार अधिकांश जिलों में रात में पानी बरसा। यहाँ आज भी तेज बारिश होने के अनुमान हैं। खबरों में अपडेट रहने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। इसी के साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।